दोस्तों, Film Ki Kalam Se में आप सबका स्वागत है। आज मेरे साथ बैठे हैं हिंदी फिल्मों के एक मशहूर Writer Robin Bhatt.
नमस्कार।
आशिकी, सड़क, दिल है कि मानता नहीं, हम है राही प्यार के, बाजीगर, राजा हिंदुस्तानी, जानवर, कोई मिल गया, क्रिश, क्रिश थ्री, ओमकारा जैसी फिल्मों के लेखक आप हैं। हम लोग सब जानते हैं कि फिल्म रिलीज़ होने से पहले फिल्म की शूटिंग होती है। जब फिल्म सेट पे जाती है तो डायरेक्टर को ऑप्शन होता है कि ये सीन है, इसमें मैं लॉन्ग शॉट लूँ, मिड शॉट लूँ, क्लोज़अप लूँ, टॉप एंगल लूँ, लो एंगल लूँ। जब फिल्म मुकम्मल हो जाती है और एडिटिंग टेबल पे जाती है तो एडिटर के पास भी फ्रेम चॉइस रहती है कि मैं दो फ्रेम के बाद काटूं, तीन फ्रेम के बाद काटूं। कैमरामैन जब फिल्म की शूटिंग करता है उसके पास भी ऑप्शन होती है कि मैं तीन लाइट लगाऊं, चार लाइट लगाऊं। लेकिन शूटिंग से पहले फिल्म लिखी जाती है और जब फिल्म लिखी जाती है राइटर के सामने एक कोरा कागज़ होता है, वहीं से फिल्म की शुरुआत होती है। अगर कहानी अच्छी नहीं है तो कितने भी कमाल का डायरेक्शन हो, कितने ही कमाल का कैमरा वर्क हो, कितने ही कमाल की एक्टिंग हो, फिल्म नहीं चलेगी। तो अच्छी राइटिंग वही तय करती है कि फिल्म चलेगी या नहीं चलेगी। मेरे साथ रॉबिन भट्ट साहब हैं। हमारी खुशकिस्मती कि मैं उनके साथ एक ही फ्रेम में हूँ। और रॉबिन भट्ट साहब के पिताजी श्री नाना भाई भट्ट एक लेजेंडरी डायरेक्टर थे। कोई सौ फिल्में उन्होंने डायरेक्ट की और अपने ज़माने में कहते कहा जाता था कि तब मोबाइल फ़ोन तो होते नहीं थे, तो एक सेट पे शूटिंग कर रहे होते थे, दो दूसरे सेट पे टेलीफोन से डायरेक्शन दिया करते थे। लेकिन रॉबिन भट्ट साहब फिल्मों में आना नहीं चाहते थे। ये अपनी फैमिली के पहले ग्रेजुएट थे, मीठी बाई कॉलेज से इन्होंने ग्रेजुएशन किया और ये एक क्रिकेटर बनना चाहते थे।
जी। जी।
कुछ खार जिमखाना की क्लब में इन्होंने खेला और कॉलेज में खेला, लेकिन उस ज़माने में बम्बई की टीम में जगह मिलना बहुत मुश्किल था।
बिल्कुल।
इंडियन टीम में जगह मिलना शायद उतना मुश्किल नहीं था जितना बॉम्बे की टीम में। तो फैसला हुआ कि आप जो है वो क्रिकेट में बहुत आगे नहीं जा सकते। फिर कुछ कंपनियों में नौकरी की एज ए सेल्समैन और फिर इनके दोस्त एक अमेरिका में रहते थे।
हाँ जी, बिल्कुल।
हाँ पाठक, जनक पाठक, वो अमेरिका में रहते थे तो इन्होंने कहा कि तुम फ़िल्म लाइन में ही जाओ।
पाठक, जनक पाठक।
और उन्होंने कहा कि जितनी तनख्वाह तुमको यहाँ से मिलती है, उतनी, उतना पैसा मैं तुमको हर महीने भेजूँगा। तो शिबू मित्रा करके एक डायरेक्टर होते थे, खून की कीमत एक फ़िल्म,
जी। आखिरी गोली।
खून की कीमत हाँ
खून की कीमत नहीं आखिरी गोली।
हाँ आखिरी गोली सुनील दत्त, लीना चंदावरकर थे, वहाँ पे आप असिस्टेंट डायरेक्टर और आज से कोई पचास साल पहले आपकी फिल्मी ज़िंदगी शुरू हुई।
हाँ जी। हाँ। जी।
तो लेकिन इनके भाई महेश भट्ट फ़िल्मों में फ़िल्में डायरेक्ट कर रहे थे और दूसरे भाई मुकेश भट्ट विनोद खन्ना के सेक्रेटरी थे। तो इन्होंने विनोद खन्ना से कहा कि किसी अच्छे डायरेक्टर, एस्टेब्लिश डायरेक्टर से, शिबू मित्रा जी ने भी बाद में बहुत कामयाब फ़िल्में बनाई, एक एस्टेब्लिश डायरेक्टर का मुझे असिस्टेंट बनाई है।
हाँ।
तो विनोद खन्ना नरेंद्र बेदी डायरेक्टर की फ़िल्म इंसान कर रहे थे, वहाँ से आप नरेंद्र बेदी के असिस्टेंट बने।
जी। जी।
तो रॉबिन साहब, वहाँ पे मतलब क्या सीखा, जैसे छः साल आप उनके असिस्टेंट थे?
बहुत कुछ सीखा। नरेंद्र बेदी साहब ने ऐसा कही कि कहानी और स्क्रीन प्ले कैसे लिखे जाते हैं वो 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 वहीं से सीखा मैंने। क्योंकि नरेंद्र बेदी साहब अपने असिस्टेंटों को बुला के ये एक एक्सरसाइज किया करते थे कि चलो किसी कहानी को बनाते हैं, कहानी की प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, या तो कुछ नई कहानियाँ सोचते हैं। और और मुझे एडिटिंग का इंचार्ज बनाया था तो जो भी शूटिंग होती थी मैं उसको एडिट करवाने जाता था। तो वहाँ पे समझ में आता था कि हाँ स्क्रीन प्ले में यहाँ से इतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए, एडिटर काट देगा। और इसकी प्रिसाइजनेस ऑफ़ सीन सीन की सीन का ये सीन की जो लंबाई है वो कितनी प्रिसाइज होनी चाहिए, वो मैं वहाँ सीखा। क्योंकि सीन डिस्कस करता था और फिर सीन एडिट करने जाता था तो वहाँ इमीडिएटली पता चलता था कि ये हमने एक्स्ट्रा शूट किया है।
और ऐसा यहाँ यहाँ सीन कर ख़त्म हो जाता है। तो ये धीरे धीरे यार ये एक फिल्म नहीं, मैंने काफ़ी फिल्में की नरेंद्र बेदी के साथ और बेदी साहब के साथ, और वहाँ थोड़ी राइटिंग की, थोड़ी एडिटिंग की, डायरेक्शन की समझ सब वहाँ पे आने लगी। तो मेरी बेसिक ट्रेनिंग सिनेमा क्या होता है और कैसा होता है, और कमर्शियल सिनेमा जो नरेंद्र बेदी साहब की एक जिसके ऊपर पकड़ थी, वो मैंने वहाँ से सीखा।
उसके बाद नरेंद्र बेदी साहब 1982 में नहीं रहे, तो उनके एक असिस्टेंट थे अजय कश्यप, आपने उनके साथ काम किया, जान की बाजी, नामो निशान और मेरा हक।
हाँ। जी। या।
अच्छा, उन फिल्मों के एडिटर डेविड धवन हुआ करते थे, तो उस
हाँ, उन, उन फिल्मों के एडिटर डेविड धवन हुआ करते थे। तो डेविड धवन साहब के साथ रिश्ता उन दिनों से है। फिर डेविड साहब, डेविड धवन साहब तो आगे महेश भट्ट की फिल्मों में भी एडिट किया करते थे, तो वो रिश्ता कायम रहा। और आ, आ, इस ये सारा जो एक सफ़र था नरेंद्र बेदी साहब, नरेंद्र बेदी साहब के बाद अजय कश्यप, अजय कश्यप के बाद मैंने दो तीन फिल्में प्रभात रॉय के साथ भी की, जो मैं एक बंगाली डायरेक्टर थे, शक्ति सामंता के असिस्टेंट हुआ करते थे एक ज़माने में। तो काफ़ी इन लोगों अलग अलग डायरेक्टर के साथ काम करने से एक फ़ायदा और होता है कि उनकी सोच कैसी है, उन, उनको किस टाइप की कहानियाँ पसंद आती है, वो सीखने को मिलता है। और उनका अप्रोच कैसे होगा टूवर्ड्स the scene, वो समझ में आता है। तो हर जगह अलग अलग जगह पे काम करो तो फ़ायदा ही होता है, क्योंकि आप आपकी नॉलेज बढ़ती है और आपको सिनेमा की और समझ आने लगती है।
वो ऐसा है, विशेष फिल्म्स हिंदी फिल्मों का एक डिपेंडेबल ब्रांड आज कह सकते हैं।
हाँ।
विशेष फिल्म्स की जब शुरुआत हुई, कब्जा फिल्म से शुरुआत हुई, सलीम खान उसको लिख रहे थे, उस फिल्म का आप प्रोडक्शन संभालते थे।
जी जी जी।
और फिर अब सवाल यह है कि राइटिंग में कैसे आए। बड़ा अजीब और गरीब किस्सा है कि गुलशन कुमार की टी सीरीज़, वो छह गाने उन्होंने रिकॉर्ड किए और कहा कि भाई इन गानों के इर्द गिर्द आप एक कहानी बनाइए, तो वो आप ही बताएंगे।
कहाँ हाँ हाँ। हाँ, वो उन्होंने गुलशन जी ने एक कैसेट दिया हमको, मुझे और महेश को, और कहा कि मैं मैं एक रोमांटिक पिक्चर बनाना चाहता हूँ, म्यूजिकल, और ये गाने हैं मैंने रिकॉर्ड कर लिए हैं, बहुत सुपरहिट गाने हैं, और आप एक लव स्टोरी बना दीजिए इसके इर्द गिर्द।
तो महेश भट्ट साहब कहने लगे, यार यार मैं इंटेंस डायरेक्टर हूँ, मैं कहाँ रोमांटिक फ़िल्म बनाऊँगा। तो मैंने महेश को नीचे से टांग मारी, मैंने कहा हाँ बोल दे, हमारे पास काम नहीं है। तो उन्होंने हाँ बोल दिया। हम वो कैसेट लेके बाहर निकले तो उन्होंने कैसेट मुझे पकड़ा दिया, बोले लो जाओ के गाने सुनो और बताओ क्या करना चाहिए। तो मैं लेके आ गया। घर पे आके जब गाने सुने तो मेरी वाइफ ने कहा कौन सी पिक्चर के गाने? मैंने ये सिर्फ गाने, पिक्चर नहीं है। बोले पिक्चर बनाओ जल्दी, गाने बहुत अच्छे। तो मैंने दूसरे दिन महेश को कहा कि ये गाने तो बहुत अच्छे, पिक्चर तो बनानी चाहिए। तो उसने कहा भाई लिखो। तो मैंने यार मैं कहाँ राइटर हूँ यार, मैं तो प्रोडक्शन संभालता हूँ।
एक और बात है कि आम तौर पे फिल्म के स्क्रीन प्ले में गाने की सिचुएशन होती है और तब गाना बनता है कि भाई सिचुएशन ये है। रॉबिन साहब को ये चुनौती दी गई कि भाई गाने हैं और आप गानों की सिचुएशन बनाइए और मतलब जो है हाँ,
गाने हैं, आगे नहीं, आगे पीछे कहानी बनेगी। अब ये गाने हैं, अभी अभी कहाँ हैं ये, वो ऐसी कहानी बना
और, और भट्ट साहब ने तब तक लिखने का कोई काम नहीं किया था।
ना, मैंने काम कोई नहीं किया। लेकिन क्योंकि मैं नरेंद्र बेदी साहब के साथ साथ बैठ के और कब्जा में भी सलीम साहब के साथ बैठ के काफ़ी डिस्कशन वगैरह करता था, तो कहानी की समझ थी। तो उन्होंने कहा लिखो अभी कहानी। अरे मला मरवा देंगे यार, मैं कहने का आज तक कहानी नहीं लिखी, और ये कि गाने पहले और उसके ऊपर नीचे कहानी लिखने की। बोले तुमने मेरे को हाँ कहलवाई है तो अब तुम ही बनाओ इसे। तो मैंने बोला हाँ मैं ना बोल दूँगा तो फिर कहिए ना बोल, गुलशन जी को ना ना बोल दे कि पिक्चर नहीं करता, और हमारे पास छः आठ महीने काम नहीं था। तो मैंने कहा हाँ जी मैं लिखता हूँ, लाए दीजिए। तो वो फिर ऐसे शुरुआत हुई मेरी राइटिंग के करियर की। और जो पिक्चर बनी आशिकी, जो सुपरहिट हो गई। और गुलशन जी का तो ये था कि आठ गाने उस कैसेट में दिए थे, उसमें से छः गाने हम लोगों ने लिए, बाकी पांच गाने और रिकॉर्ड करके ले आए कि ये भी डाल दो, ये भी डाल दो। हर हफ्ते दस दस दिन के बाद एक गाना लेके आ जाते थे, ये गाना भी डाल दो। तो करते करते ग्यारह गाने डाल दिए हम लोगों ने पिक्चर में। तो ग्यारह गानों के साथ ये पिक्चर बनी और पूरा उल्टा, यानी जो राइटिंग का जो कैलकुलेशन है, जो राइटिंग का जो सिस्टम है कि पहले कहानी बनाओ, उसमें फिर गाने की सिचुएशन बनाओ और उसके ऊपर गाना बनाओ। हम लोगों ने गाना बना हुआ था, उसके आजू बाजू कहानी की सिचुएशन बनाई, उसके साथ उसकी कहानी बन जोड़ी। तो ये यानी पहली पिक्चर में बिल्कुल उल्टा काम किया। और मैं तो ये सोच रहा था कि नहीं चलेगी तो बोल दूंगा मैं कौन सा राइटर था, मुझे फंसा दिया, लेकिन पिक्चर चल गई। तो चल गई तो मेरी राइटर मैं राइटर भी बन गया, मेरी दुकान भी चल पड़ी।
ये सड़क मतलब महेश भट्ट साहब ने एक कहानी बताई थी, आपने उसमें आपको वो कहानी पसंद नहीं थी तो वो ज़रा सा बताएँ।
हाँ। नहीं नहीं, सड़क सड़क का एक एक सड़क का जो मेन विषय था, उसके ऊपर एक कहानी बनी थी, लेकिन उसमें जो हीरो था वो पचपन साल का था। तो कहानी मुझे महेश भट्ट ने बताई कि ये कहानी बहुत अच्छी है तो पता इसका क्या करें। हमारे पचपन साल का हीरो कौन देखेगा यार, ये पच्चीस साल का हीरो होना चाहिए। तो कैसे तो मतलब मैं बना के लाता हूँ। तो मैंने उसमें थोड़ा सा चेंज किया और वो पच्चीस साल के हीरो की कहानी बनाई। तो जब पच्चीस साल के हीरो की कहानी बनाई तो उसमें फिर संजय दत्त ठीक से फीड हो गया, तो संजय दत्त को ले लिया हम लोगों और वैसे बनी सड़क।
और वो भी सुपरहिट फ़िल्म।
हाँ।
अच्छा दिल है कि मानता नहीं
दिल के मानता नहीं।
तो उसमें जैसे शरद जोशी हिंदी के बहुत बड़े व्यंगकार, उनके साथ राइटिंग में आपने काम किया तो उस तजुर्बे के बारे में बताएँ।
हाँ क्योंकि दिले के मानता नहीं लिखी है हम लोगों ने। जो उसका इंस्पिरेशन था एक हॉलीवुड की पिक्चर थी black and white, it happened one night. अब उस पिक्चर के it happened one night के इंग्लिश के डायलॉग बहुत अच्छे थे, इतने अच्छे थे कि पूछो मत। अब उस उस लेवल की हिंदी की राइटिंग कौन करेगा, इतनी अच्छी है। तो शरद जोशी साहब को तो मैं जानता था क्योंकि ये हिंदी में कलम लिखते थे, फिर शरद जोशी साहब सीरियल लिखते थे। शरद जोशी ब्रिलियंट राइटर और उनका व्यंग कमाल का था। एक उसमें एक एक एक, एक धार थी उनकी उनकी लिखाई में एक। तो शरद जोशी साहब से बात की मैंने और उन्होंने कहा कि हाँ मैं लिख दूँगा। तो वैसे दिल्ली के माता नहीं में उन्होंने डायलॉग लिखे।
अच्छा अब अभी तक जितनी फ़िल्में लिखी थी, वो सब महेश भट्ट के लिए लिखी थी। अब एक फ़िल्म लिखी, प्रोड्यूसर भी वीनस थे और डायरेक्टर थे अब्बास मस्तान। अभी खिलाड़ी करके उनकी एक फ़िल्म चली थी तो जैसे वही है कि पैर थोड़े से जमे थे और उनके लिए आपने लिखी बाजीगर, जिसमें हीरो नहीं है, हीरो विलेन है।
हाँ। हम्म। बस। हाँ।
और अब कमाल इस बात का है कि प्रोड्यूसर को कैसे कन्विंस कराएँ कि ऐसी फ़िल्म बनाइए और कौन सा हीरो तैयार होगा। तो वो भट्ट साहब, Robin Bhatt, आकाश खुराना और जावेद सिद्दीकी तीनों ने मिलकर के फ़िल्म लिखी थी, जिसके लिए इनको बेस्ट स्क्रीन प्ले का फ़िल्म फेयर अवार्ड भी मिला था।
जावेद। जी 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 जी।
तो ज़रा सा उसके बारे में।
जी हाँ, वो सब्जेक्ट में ऐसा था कि वो हीरो हीरो ही विलन था।
लेकिन वो कहानी कमाल की थी हीरो के लिए। अब ये है कि कौन हीरो हाँ करे, बड़े कई हीरो ने ना मना कर दिया सर, यानी अक्षय कुमार ने मना कर दिया, संजय सनी देओल ने मना कर दिया, सलमान खान ने मना कर दिया। तो ये बड़े परेशान घूम रहे थे अब्बास मस्तान साहब और रवि, रवि जैन के, अभी ये पिक्चर कैसे बनेगी। मतलब एक हीरो है जो उल्टी सोचता है और हाँ कर देगा। बोले वो कौन है? वो लोग जानते नहीं थे। मैंने बोला मैं जानता हूँ शाहरुख खान को, तो, तो आप कहो तो मैं उसको सुनाता हूँ। तो मैंने शाहरुख को कहानी सुनाई, उसने मेरे से इंटरवल तक सुनी, बोले रोबिन तक करता हूँ मैं। वो इतना उसमें समझ था, बोले मैं इसमें बस मैं करता हूँ, मैं देखना बहुत मज़ा आएगा करने का। तो उसने हाँ कर दिया, हाँ कर दिया और पिक्चर बनी। और जो भी पहले सुनता था तो पूछता था तुम्हारा हीरो मर्डर करता है क्या पिक्चर में? बोला हाँ, हीरोइन का मर्डर करता है और उसके अलावा और पांच मर्डर करता है। बोले ऐसा हीरो की पिक्चर कैसे चलेगी? बोला देख लो। और वो, वो चल गई, लोगों को बहुत पसंद आई। और महेश ने भी मुझे पूछा, अरे ये मर्डर वाला हीरो पिक्चर कैसे चलेगी? मैंने वही दिल्ली में जो हिट हो, प्रीमियर में जाके आ रहा हूँ, पिक्चर सुपर हिट है। तो यकीन ही नहीं हुआ, कई फ्राइडे सैटरडे संडे तक लोगों को ये पिक्चर सुपर हिट हो सकती। तो ये है बाजीगर की कहानी,
अच्छा, राजा हिंदुस्तानी मतलब उस ज़माने में कई सेंटर्स में, क्योंकि बड़ी हिट हम आपके हैं कौन थी, दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे थी, और कई सेंटर्स ने राजा हिंदुस्तानी ने इन दो फिल्मों का रिकॉर्ड तोड़ा।
राजा हिंदुस्तान। जी जी जी।
और सब कहते थे कि जब जब फूल खिले 1965 में बनी थी, और म्यूजिक भी 1965 के ही स्टाइल का था, तो वही लोग कहते थे कि भाई कैसे चलेगी, कि क्या चलेगी, लेकिन मतलब सुपर हिट फिल्म है, तो उसके बारे में कुछ।
बिल्कुल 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 नहीं, वो कन्विक्शन था। धर्मेश जब मेरे पास आया तो उसने मुझे कहा कि मुझे, मुझे जब, जब जब फूल खिले मुझे बहुत पसंद आई थी रोबिन मामा, अब मुझे वो पिक्चर बनानी है, उसके जैसी बनानी, और इस टाइप का लव स्टोरी चाहिए मुझे हिल स्टेशन की। तो उसको मद्देनज़र रखते हुए हम लोगों ने राजा हिंदुस्तानी की कहानी लिखी थी। और म्यूज़िक उसका अच्छा हुआ, शूट बहुत अच्छी हुई, आमिर खान ने काम बहुत अच्छा किया। दूसरे कैरेक्टर जो उसके इर्द गिर्द के जो कैरेक्टर थे, जॉनी लीवर वगैरह, वो बहुत अच्छे बने। तो पिक्चर का क्या है, गुलदस्ता बनना चाहिए, जो हीरो हीरोइन से ही पिक्चर नहीं बनती। जितने कैरेक्टर्स होते हैं, जो जितने सहायक कैरेक्टर्स होते हैं, उनका भी अगर रोल अच्छा हो जाए, उनका कैरेक्टर अच्छा हो जाए, तो एक वो एक कंप्लीट गुलदस्ता बनता है और उस उसके वजह से है, वो फिल्म अच्छी बन जाती है और लोगों को पसंद आती।
एक साठ की दशक में एक black and white B grade film बनी थी मेरे लाल। बंगला का एक नॉवेल था बादशाह, निहार निहार रंजन गुप्ता, डॉक्टर निहार रंजन गुप्ता ने वो नॉवेल लिखा था।
हाँ जी।
निहार रंजन गुप्ता के नॉवेल पर ममता बनी थी, सुचित्रा सेन, अशोक कुमार, धर्मेंद्र वाली।
हम्म हाँ हाँ।
और बहुत सालों के बाद दो अनजाने बनी थी, जिसमें जो है अमिताभ बच्चन रेखा थे।
हाँ।
निहार रंजन गुप्ता के नॉवेल पर एक साउथ में फिल्म बनी थी नई रोशनी, और उनके नॉवेल पर बनी थी मेरे लाल, जो एक बी ग्रेड फिल्म समझी गई। देव कुमार करके एक हीरो थे, एक नई हीरोइन थी इंद्रानी मुखर्जी। तो सुनील दर्शन, धर्मेश दर्शन तो अब सुपर डुपर हिट डायरेक्टर थे भाई, राजा हिंदुस्तानी बनाई। उनके बड़े भाई वो भी वो भी फिल्में डायरेक्ट कर रहे थे। तो बात तो तय ये हुआ कि मेरे लाल का रीमेक होगा, अक्षय कुमार, करिश्मा कपूर। हालांकि उस ज़माने में अक्षय कुमार को फ्लॉप हीरो डिक्लेयर कर दिया गया था, सब कहते थे कि करियर ख़त्म है, और वहाँ से करियर रिवाइव हुआ जो अब तक चल रहा है। उसी फिल्म से उनका कमबैक हुआ और आपने जानवर नाम से वो फिल्म बनी और आपने उस वो फिल्म भी आपने लिखी, तो उसके बारे में।
हम्म हम्म, जी जी, वो फिल्म मैंने लिखी। वो मेरे लाल पिक्चर मेरे मैं, मुझे पता नहीं थी। सुनील मेरे पास आया और कहने लगा कि आपने मेरे लाल देखी है क्या? तो बोला हाँ, मुझे कुछ याद नहीं है उस पिक्चर के बारे में। तो सो मेरे लाल पिक्चर मेरे को सुनील ने दिखाई, तो मुझे उसकी कहानी, मेन कहानी एकदम सही लगी। मतलब ये तो एकदम करेक्ट कहानी है यार, ये तो बननी चाहिए। और उस जमाने में वो बी ग्रेड स्टार कास्ट के साथ बनी थी, मतलब नहीं, इसको पॉलिश करके ये ए ग्रेड फिल्म बन जाए तो इसमें कोई कोई रोक ही नहीं सकता, क्योंकि उसका इमोशन इतना स्ट्रांग है। तो यही सोच के हम लोग ने फिर अक्षय कुमार और करिश्मा और और कुछ एक आशीष विद्यार्थी का कैरेक्टर जो मैंने ऐड किया, तो वो मुझे बहुत कॉन्फिडेंट था। अक्षय कुमार हिला हुआ था, उसको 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 समझ में नहीं आया था कि ये, क्योंकि इस टाइप की पिक्चर उसने पहले कभी की नहीं थी। तो मुझे बार बार पूछता था कि रवीना ये पिक्चर चलेगी ना? मतलब तू देख तू पिक्चर, मैं हंड्रेड परसेंट चलेगी, क्योंकि इसका जो बेसिक इमोशन है ना बहुत स्ट्रांग है। और वही हुआ, पिक्चर बहुत अच्छी चली।
अच्छा, तीन कैरेक्टर ओरिजिनल फिल्म में नहीं थे।
नहीं थे।
शक्ति कपूर का जो ऑलिवर ट्विस्ट में मिस्टर फैगन थे, मतलब जो एक अके, मतलब एक अकेडमी चलाते थे जिसमें बच्चों को जेब कतरे जेब कतरने की ट्रेनिंग दी जाती है, वो कैरेक्टर नहीं था।
हाँ। हाँ, ओलिवर ट्विस्ट हाँ। हाँ।
पुलिस ऑफिसर आशीष विद्यार्थी जो बिल्कुल जिसका ज़िंदगी का मकसद था कि मुझे बादशाह को गिरफ्तार करना है।
हाँ, वो है। हाँ।
और तीसरा आशुतोष राणा जो बादशाह का साथी है, पुलिस की मार खाता है लेकिन साथी का नाम नहीं बताता।
हम्म। हम्म।
तो ये तीन किरदार जो है वो मेरे लाल में नहीं थे, तो उसके बारे में सर कुछ बताएं।
हाँ नहीं, वो तो जो किरदार आशीष विद्यार्थी का किरदार जो था ना, वो it comes from the story of Ashoka the great the emperor. तो वो कलिंगा की वॉर के बाद जिस राजा ने इतना कत्लेआम किया था, उसके बाद में जब the great Gautam Buddha से वो मिले और उन वहाँ से उनका हृदय परिवर्तन हुआ और वो उन्होंने सब कुछ छोड़ दिया और वो साधु बन गए। तो वो कहानी में उस उसकी कहानी में एक कहानी है जहाँ पे एक मारा एक बंदा उसको मिलता है और वो उसको याद है कि ये तो बहुत ही हत्यारा राजा था, और जब उसका दूसरा रूप देखता है तो कहता है कि तुम वो आदमी तो है ही नहीं। तो वो वो जो आशीष विद्यार्थी का पुलिस इंस्पेक्टर का कैरेक्टर था ना, वो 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 एक गौतम बुद्धा और the king Ashoka the great की कहानी में से आया हुआ है कि जिस बादशाह, जिस गुंडे को वो ढूंढ रहा था इतने सालों से और पकड़ना चाह रहा था, अल्टीमेटली जब वो पकड़ता है उसका नया रूप देखता है कि एक एक अनाथ बच्चे का बाप बना हुआ है वो और उसकी एक तालीम कर, तो वो बोलता है कि वो जिस बुरे आदमी को मैं ढूंढ रहा था वो मुझे आज नहीं मिला, आज तो मुझे जो मिला है वो एक संत आदमी है। तो वो सीन मुझे बहुत अच्छा लगा, तो मैंने कहा कि ये कैरेक्टर डालना चाहिए, इसलिए मैंने वो इंस्पेक्टर का कैरेक्टर डाला था कि वो जिसे ढूंढ रहा था वो तो, तो वो तो तुम है ही नहीं, तुम तो सुधर गए हो, तुम तो अलग आदमी हो गए हो। तो वो आशीष विद्यार्थी का कैरेक्टर इसलिए बहुत अच्छा लगा लोगों को। और वो जानवर में जो मेरे लाल से जानवर तक जो ज़माना जा चुका था, तो जो ट्विक करना पड़ता है कि आज के हिसाब से जो पिक्चर बनानी पड़ती है उसमें जो ऐड करना पड़ता है वो उतना ही काम किया मैंने उसमें, ना ज़्यादा होशियारी नहीं की, थोड़ा बहुत उसको समय के हिसाब से उसको उसका परिवर्तन किया और कहानी लिख दी। और इसलिए वो लोगों को अच्छी लगी। और उस टाइप के रोल पहले अक्षय कुमार ने कभी किए नहीं थे। अक्षय कुमार के भी लिए ये नया कैरेक्टर था, बादशाह का। तो ये सारी बातें ध्यान में लो तो वो पिक्चर अलग लगती है, उस पिक्चर में एक नयापन लगता है।
आशुतोष राणा का भी।
आशुतोष राणा का भी कैरेक्टर, शक्ति कपूर का कैरेक्टर, सारे कैरेक्टर्स, खास करके आशीष विद्यार्थी का तो बहुत अच्छा था।
अब इन्होंने राकेश रोशन जी के लिए कोई मिल गया लिखी, और ऐसा था कि कहो ना प्यार है, हम सभी जानते हैं कि सुपर डुपर हिट फिल्म थी, और बात वही हो रही थी कि अब इसके बाद राकेश रोशन क्या करने वाले हैं।
हम्म।
तो सुनने में आया कि भाई कोई फिल्म बना रहे हैं, कोई मिल गया, तो ठीक है रोमांटिक फिल्म होगी, लेकिन बाद में पता चला कि ये तो एक मेंटली चैलेंज्ड लड़के और एक एलियन के रिश्ते की कहानी है। तो अब सवाल ये है कि राकेश रोशन के लिए कभी रॉबिन भट्ट ने काम नहीं किया था। कहानी राकेश रोशन जी की थी, लेकिन फिल्म का स्क्रीन प्ले लिखने के लिए पांच राइटर थे।
जी।
सचिन भौमिक, मतलब बहुत वेटरन राइटर हैं, लेजेंडरी राइटर हैं, एक सौ सैंतीस फिल्में लिखी हैं। सचिन भौमिक, रॉबिन भट्ट, हनी ईरानी, रवि कपूर जो राकेश रोशन के राइटर शुरू से रहे, खुदगर्ज, खून भरी, नहीं रवि थे, अच्छा,
नहीं, रवि जी नहीं थे उसमें। नहीं नहीं, कोई मिल गया नहीं थे। सचिन भौमिक थे, मैं था, जावेद सिद्दीकी थे, हनी ईरानी थी।
हनी ईरानी। तो खैर मतलब वो थोड़ी सी गलती हो गई।
हाँ।
तो एनीवे रॉबिन भट्ट साहब थे, हनी ईरानी थी, सचिन भौमिक थे। फिर बात आई कि स्क्रीन प्ले बन गया तो डायलॉग जावेद सिद्दीकी लिखेंगे, उनके साथ रॉबिन दा ने बहुत काम किया है।
जी।
बाजीगर, राजा हिंदुस्तानी, डुप्लीकेट, तड़ी पार, चाहत, बहुत सारी फिल्में उनके साथ लिखी हैं। तो लेकिन बाकी तीन राइटर के साथ राकेश रोशन साहब के साथ पहले काम नहीं किया था, और हनी ईरानी, सचिन भौमिक और के भी साथ पहले काम नहीं किया था। तो उस तजुर्बे के बारे में बताएं।
हाँ, क्योंकि वो राकेश जी तो बहुत अच्छे डायरेक्टर, उन्होंने अच्छी अच्छी फिल्में बनाई थी। और करण अर्जुन उनकी super hit, super duper hit हुई थी। उसके बाद में ऋतिक को लॉन्च किया, वो भी सुपरहिट पिक्चर। उसके बाद में अभी ऋतिक के साथ जो पिक्चर बनाई तो क्या बनाया, तो आइडिया तो उनकी तरफ से ही आया था कि एक साइंस फिक्शन बनाते हैं। तो साइंस फिक्शन में क्या बनाया, तो वो एक एलियन को लाएं और वो उस पूरा कहानी का जो लॉजिक है उसका कि क्योंकि साइंस फिक्शन कहानी आप बनाते हो तो उसमें कई लिबर्टीज आप ले सकते हो, लेकिन वो लॉजिकल लिबर्टीज होनी चाहिए, वरना लोगों को लगता है कि झूठी कहानी। तो वो होना बहुत ज़रूरी था। तो उस पर काम करना कि ये लॉजिकली ठीक लगी है कहानी, ये अच्छी लगी। और इंडिया में एक नया एक्सपेरिमेंट था, किसी ने साइंस फिक्शन बनाया नहीं था, और आ, हम एक सुपरस्टार कास्ट के साथ आ, बड़े बजट की साइंस फिक्शन अटेम्प्ट कर रहे थे। तो अपने आप में एक रिस्क था कि क्या होगा, लोग एक्सेप्ट करेंगे कि नहीं। वो जादू जो कैरेक्टर आता है, जो ईटी आता है, जो दूसरे उसका वो वो, वो लोगों को समझ में आएगा कि नहीं। लेकिन क्योंकि उसका लॉजिक ठीक था और आ, लोगों को कहानी अच्छी लगी और आ, उसकी वजह से सुपर हीरो का जन्म हुआ। तो उसके बाद तो क्रिश, क्रिश थ्री, क्रिश टू,
क्रिश में भी मतलब स्क्रीन प्ले के लिए पाँच राइटर की ज़रूरत पड़ी।
हाँ हाँ हाँ
संजय मासूम मतलब कवि है,
नहीं, वो वो डायलॉग बाद में जावेद सैदी दूसरी पिक्चर में संजय मासूम ने डायलॉग लिखा, उसमें भी फिर हरीना ईरानी, मैं, आकर्ष खुराना साथ जुड़ गए थे साथ में राइटिंग में।
हाँ संजय मासूम ने लिखे क्रिश ने।
आकर्ष आकाश खुराना के बेटे हैं, तो पहले मेरे साथ जो आकाश खुराना साथ में काम किया करते थे, उनका बेटा है आकर्ष, और वो असिस्टेंट भी था, असिस्टेंट एसोसिएट डायरेक्टर भी था और राइटिंग टीम में भी था। सचिन दा तो ऐसा था राकेश रोशन का कि पूरी कहानी एक स्क्रीन प्ले का एक पूरा ड्राफ्ट बनाने के बाद सचिन दा को बुलाते थे हम लोग, और फिर उन वो वहाँ से जुड़ते थे और वहाँ से फिर हाँ, बोलते थे कि इसमें ये कमी लगती है, इसमें ये ये निकाल दो, इसमें ये ऐड कर दो। तो सचिन दा वाज our guiding master, और गुरुओं के गुरु थे उन्होंने तो मेरे ख्याल से 200 फिल्में लिखी हैं। तो he was a great great writer I mean. और uh, क्या मेमोरी थी उनकी, और करेक्ट सजेशन देते थे कि यहाँ पे ये कम लग रहा है, वहाँ पे वो ज़्यादा लग रहा
अब जैसे हनी ईरानी लम्हे उन्होंने लिखी थी, डर लिखी थी और कहो ना प्यार है लिखी थी, राकेश रोशन जी के साथ काम कर चुकी थी, तो एक क्या कहना करके फिल्म लिखी थी।
है। जी जी हाँ जी जी
तो ये सारी फिल्में जो है रोमांटिक फिल्में थी।
जी।
साइंस फिक्शन उनके लिए भी नया जॉनर था, लेकिन राकेश जी के साथ काम कर चुकी थी इसलिए उनको।
उनके लिए भी नया जॉनर था। हाँ उनके साथ उनका एक कंफर्ट लेवल था। और आ, मैंने पहले कभी काम नहीं किया था, लेकिन मैंने मुझे काम करके बहुत मज़ा आया उनके साथ, क्योंकि बहुत ही सुलझी हुई लेडी हैं और सिनेमा की बहुत ही समझ है, खुद एक्ट्रेस रही हैं। और तो उनको रोमांस का, वैल्यूज़ का, सिनेमा का, सिनेमा की और कहानी की मूवमेंट का की बहुत समझ है। इसलिए हनी जी के साथ मज़ा आया जब भी काम किया।
और उसके बाद विशाल भारद्वाज के साथ भी कभी रॉबिन जी ने काम नहीं किया था। ओमकारा बना रहे थे, वो शेक्सपियर का ओथेलो जो है उसकी, उसका अडेप्टेशन था, मेरठ का, वेस्टर्न यूपी के अंडरवर्ल्ड का।
हाँ या या हाँ।
विशाल भारद्वाज जो फिल्म के प्रोड्यूसर डायरेक्टर थे वो वहीं के मेरठ के थे, तो उन्होंने वो भी विशाल भारद्वाज के भी साथ कभी सर ने काम नहीं किया था, तो वो भी फिल्म आपने लिखी। तो
बिल्कुल, विशाल के साथ मेरी दोस्ती हुई थी क्योंकि विशाल मेरे साथ क्रिकेट खेलते थे। विशाल भारद्वाज खुद ही बहुत अच्छे क्रिकेटर हैं, कभी दिल्ली में अंडर 19 खेला करते थे और बॉम्बे आए तो हमारी एक टीम हुआ करती थी तो उसमें जुड़ गए, तो वहाँ से मेरी दोस्ती हुई थी उनसे। तो मकबूल बना चुके थे वो, जो मैकबेथ पे आ, बनी थी और वो ट्रायो बनाना चाहते थे, तो नेक्स्ट फिल्म का उनका प्रोग्राम था ओथेलो का, तो वो ओथेलो को अडॉप्ट करके हिंदी में लिखी, जिसके लिए हम लोगों ने रिसर्च किया। मेरठ गए, मेरठ में जेल में एक दो कैरेक्टर को मिले और विशाल ने अब मेरठ के लोगों, कई कुछ लोगों के साथ मेरी मुलाकात करवाई कि देखो ये, ये कैसे सोचते हैं, कैसे बात करते हैं, इनकी लैंग्वेज क्या है। तो वो रिसर्च वगैरह करके हम ने पिक्चर लिखी ओमकारा, जिसमें बैकग्राउंड था यूपी का, वेस्टर्न यूपी का।
अच्छा, ये बात पूछना चाहूँगा कि कोई जैसे कोई ऐसे सीन जो आपको याद आते हैं कि जब आपने लिखे थे लेकिन जब पर्दे पे आए तो बहुत ज़्यादा अच्छे मतलब लगे।
माँ वो तो ओमकारा में तो ओमकारा में तो काफ़ी ऐसे सीन थे जो लिखते वक्त ऐसा नहीं लगता था कि ये इतना अच्छा लगेगा, लेकिन उसके बाद में जब बनता बन के आया, स्पेशली वो जो उन्होंने इलाहाबाद में शूटिंग की थी जहाँ पे नसीरुद्दीन शाह का जो कैरेक्टर है बाहुबली, वो बाहुबली उसको बनाते हैं अजय देवगन को। अजय देवगन अजय देवगन बाहुबली बनता है और वो जो कैरेक्टर है सैफ अली खान का, वो सोचता था कि मैं बनूंगा और वो बनता नहीं है, और उसका जो रिएक्शन है वो जो पूरा जिस तरह से उसने शूट किया, नीचे गंगा बोट खरीदी है, लोग खड़े हुए हैं और गोलियां चल रही है, तो बहुत ही अच्छी तरह शूट हुआ था। और पूरा जो गांव, लोग और उसकी भाषा और लैंग्वेज जो डायलॉग विशाल भारद्वाज ने लिखे थे, वो बहुत ही ऑथेंटिक लग रहा था। मुझे इतनी उम्मीद नहीं थी कि ये पिक्चर इतनी अच्छी तरह शूट होगी और ऐसे इतनी अच्छी बनेगी।
अब जैसे कोई मिल गया फिल्म कहने को तो साइंस फिक्शन है, लेकिन एक ह्यूमन रिलेशंस की स्टोरी है।
कोई मिल गया में जिस तरीके से ऋतिक रोशन ने वो मंद बुद्धि के लड़के का जो कैरेक्टर किया, उफ, वो कमाल पकड़ा था जो जिस तरह के से उसने किया था। मुझे क्या, क्या मुझे लगता है कि क्योंकि वो, वो, वो उस टाइप की एक्टिंग करना बहुत मुश्किल है, इसलिए कि थोड़ा ऊपर नीचे हो ना तो वो कैरिकेचर बन जाता है, वो झूठे लग, लगने लगता है।
जी।
थोड़ा सा ऊपर नीचे हो तो वो एग्जैक्टली उसने जो, मैंने जब पहली टाइम उसको शूटिंग पे देखा तो मैं, मैं सचमुच ही I was impressed by it कि यार कमाल पकड़ा है इसने। तो वो पूरा यानी he was shockingly true to that character.
तो ये ये चीज़ जब होती है कि राइटर लिखता और, और एक्टर और डायरेक्टर मिलके उसको एक लेवल या दो लेवल ऊपर ले जाते हैं। Then that scene scene works like a magic.
अच्छा, क्रिश में भी क्योंकि जैसे ये है कि हाफ वे तक तो लग रहा है कि लव स्टोरी है, मतलब एक सुपरमैन की लव स्टोरी है, और एकदम से ट्विस्ट आता है कि उनका फादर जो समझ रहे थे कि अब नहीं है, वो जिंदा है।
क्रिश में भी। हाँ। हाँ। हाँ, नहीं, वो जिंदा है जिंदा है।
तो मतलब वो भी, और फिर वो जो 40 मिनट लंबा क्लाइमैक्स है।
हाँ हाँ। चालीस मिनट लंबा काम है, वो हाईलाइट था क्लाइमैक्स था। तो वो अगर कहानी लव स्टोरी हो, एक्शन हो, कोई भी कहानी हो, उसमें जो इमोशन होता है ना, <clears throat> basic emotion, वो अगर सही होता है तो वो फिल्म चलती चलती है। हर हर कहानी में एक इमोशन सही होना चाहिए।
अच्छा, राकेश रोशन हालांकि अपनी फिल्मों की कहानी उनकी खुद की होती थी, लेकिन आप कहते थे कि बिना राइटर को कंसल्ट किए कभी कोई बदलाव नहीं करते थे।
नहीं करते हैं, नहीं करते हैं, कभी नहीं करते। वो राइटरों को हर चीज़ में साथ में लेके चलता है। वो उनको एक लाइन भी बदल कर, बदल, बदलाव करनी, एक लाइन का भी बदलाव करना है तो वो राइटरों को बुला के पूछते हैं, मैं करूँ क्या, या ऐसे करूँ क्या कि नहीं करूँ। तो वो वो उनमें है। एंड I think बहुत अच्छी बात है। और मैं तो समझता हूँ कि क्योंकि राइटरों को आपने पैसे दिए हैं पूरे काम के, तो उनसे पूरा काम लो, हर चीज़ पूछो उनसे, उनको बुलाओ, उनसे डिस्कशन करो। उसमें कोई छोटे बड़ा अच्छा छोटा नहीं हो जाएगा डायरेक्टर राइटरों को पूछेगा तो। कई डायरेक्टर ऐसा है कि पूछते ही नहीं, अपने हिसाब से कर लेते हैं, फिर गलतियां कर लेते हैं। क्योंकि एक राइटर ही होता है जो फिल्म की कहानी को बिगिनिंग से एंड तक अपने दिमाग में लेके 24 घंटा चलता है। उसको आप कोई चीज़ बोलो तो बोलेगा नहीं ये करेंगे तो 78 सीन में ऐसा हो जाएगा, वहाँ पे ऐसा हो जाएगा, पूरा पिक्चर उसके दिमाग में चलता रहता है। और ये <clears throat> इसीलिए डायरेक्टर क्यों, क्योंकि उसके पास दस और रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, वो हर चीज़ पे ध्यान नहीं दे सकता। और सीधी सी बात है जो कि अगर आपने किसी को पैसे दिए हैं तो फिर उस उसके पास से पूरा निचोड़ के काम लो। क्यों आप अपने आप करते हो, क्यों पूछते नहीं हो उससे? You are you are paying him, It is very important कि डायरेक्टर और राइटर पिक्चर जब तक कंप्लीट नहीं हो जाती, ताल मिला के चलें, साथ साथ में चलें, हर चीज़ में एक दूसरे को पूछें ताकि कहीं गलतियां ना हो।
ठीक, thank you sir.
नमस्कार सर।
आप thank you, आपने हमको इतना टाइम दिया।
अरे उसमें क्या है।